असलाम अलेकुम, हाई फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको बताऊंगी स्मोकी आई मीकप का फुल टूटोरियल मैं दो तरीके के स्मोकी आई मैं आपको आज बताने वाली हूँ और ये वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाला है आप लोगों के लिए तो वीडियो को एंड तक देखेगा और बिल्कुल भी स्किप मत कीजेगा सो इस आई डमी पर ही मैं आपको करके बताऊंगी कि किस तरीके के से कौनसी कौनसी टाइप की स्मोकी आई मेकप होती है सो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा सो आजकल स्मोकी आई मेकप करना सबको ही पसंद है लेकिन सबको लगता है कि बहुत जादा हार्ड होती है सो इस वीडियो में मैं आपको बहुत एजी मैंटर्ट से आपको मैं बताऊंगी स्मोकी आई करना सो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं सो आपको सबसे पहले लेना है इस तरीके का फ्रैट ब्रश और उससे आपको कंसीलर अप्लाई करना है पूरे आईस पे सो इसमें मैं आपको बेसिक भी बता रही हूँ सो आपको नो क्या करना है अच्छे से दोनों आईस पे पहले कंसीलर ही हम अप्लाई करते हैं अच्छे से आपको अप्लाई कर लेना है और दोनों आईस पे अलग-अलग स्मोकी आई करके बताऊंगे आपको उससे आपको दो दरगे की स्मूकियाई समझ आ जाएगी सो देखिए concealer आपको पूरी प्लेट पर अच्छे से अप्लाई करना है and then मैंने एक beauty blender लिया है and उससे मैं blend करूँगे अच्छे से देखिए मैंने अच्छे से पूरे face को blend कर लिया है concealer को and then मैंने loose powder में apply करते हूँ अच्छे से आपको loose powder apply करना है पूरे face पे देखिए इस तरीके से so अब दोनों eyes पर मैं अलग-अलग eye makeup करूँगी so उससे आपको समझ आ जाएगा तो पहले मैं एक eyes पर करूँगे and then दूसरी eyes पर मैं आपको दूसरा eye smokey eye makeup बताऊँगी so I hope आपके मेरे चैनल को subscribe जरूर किया होगा और मैं इस तरीकी की ही video बनाती हूँ अगर आपको फसंद आ रहे तो जरूर से share करे like करे subscribe करे so अब मैं आपको यह जो smokey eye बता रही हूँ उसके लिए मैंने लिया है यह gel liner यह gel liner है यह हम काजल की तोर पर भी use करते है so मैंने यह flat brush लिया है then इससे मैं apply करूँगी gel liner आप इसके जगा काजल भी ले सकते है आप liquid liner भी ले सकते है pen liner भी ले सकते है पर उन्हीं क्या होता है blend करने में थोड़ी मुश्किल होती है यह gel liner बहुत अच्छा है smokey eye के लिए so मैंने इससे upper lash line पर मैंने सबसे पहले इससे apply किया है देखें मैं आपको इद्दम slow करके बता रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए देखें धीरी धीरी में थोड़ा उपर लेते हूँ जा रही हूँ अच्छे से blend करते जा रही हूँ देखें आपको इस तरीकी का ही brush लेना है उससे अच्छे से blend हो जाता है देखें अब मैंने थोड़ा fast किया है अच्छे से आपको blend करते जाना है उपर तक इसमें बहुत important है blending बहुत अच्छे से आपको blending करनी है देखें मैंने lower lash line पर भी apply किया है अच्छे से आपको blend करते हुए crease area तक आपको apply कर लेना है and then मैंने लिया है brown light shade लिया है मैंने इदम ही and then मैं पूरे को अच्छे से blend कर रही हूँ उससे देखें मैंने फिर से brown shade लिया है light brown आपको लेना है इदम and then आपको पूरे crease area पर apply करना है आपको एक साथ ही बहुत सारा product apply नहीं कर लेना है आपको धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके product apply करना है जैसे मैं कर रही हूँ देखें मैं थोड़ा थोड़ा brown shade ले रही हूँ and then apply करती जा रही हूँ आपको फट से सारा ही apply नहीं कर देना है देखें फिर से मैंने brown shade लिया and then मैं ऐसे blend कर रही हूँ आपको blending बहुत अच्छी करने है स्मोकी आई में blending ही बहुत important होती है तो आपको बहुत अच्छी से blending करने है और साथ में dust भी clean करती जा रही है अब देखें मैंने gel liner लिया है इंदेन देखें मैं किस तरीके से उसे apply कर रही हूँ इस तरीके से मैंने apply किया है अपर लेश लाइन पर एंदेन देखें मैं कैसे smudge करके ब्लेंड कर रही हूँ अच्छी से ब्लेंड करना है आपको देखें अच्छी से मैंने blend किया है और आपको अच्छी से ब्लेंड करना है सबसे important मैंने बताया है blending है अच्छे से हमने blend कर लिया है and then मैंने lashes apply कर लिया and then अब मैं false lashes lower lash बना रही हूँ liner की help से देखे मैंने बना लिया है and then गे हमारा eye makeup complete हो चुका है अब मैं आपको दूसरा smoky eye बता रही हूँ so इसमें मैंने सबसे पहले सबसे light brown shade apply किया है मैंने crease area पर सिर्फ मैं crease area पर ही apply कर रही हूँ एद्दम light shade देखे अच्छे से blend करते हुए आपको apply करना है देखे सबसे important मैं बहुत थोड़ा थोड़ा product ले रही हूँ आपको भी ऐसे ही लेना है थोड़ा थोड़ा product आपको apply करते जाना है एंड दिन दिखे मैंने outer crease area पर मैंने black shade apply किया है देखे अच्छे से आपको outer crease area पर apply करना है देखे अच्छे से blend करते जाना है आपको देखे blend मैंने कर लिया है and then अब मैं cut crease कर रही हूँ मैं half cut crease करेंगे हम तो आपको अच्छे से concealer से cut crease करना है या फिर आप clean भी कर सकता है तो मैं concealer से ही इसे clean भी कर रही हूँ अच्छे से clean clean look देना है आपको अच्छे से look आना जी उससे मैंने किया है and then मैं golden shimmery shade apply कर रही हूँ देखे कितना प्यारा look आया है अच्छे से आपको apply करना है मैंने shimmery shade apply किया है inner crease area पर and outer crease area पर मैंने black shade apply किया था and खाली crease area पर मैंने light brown shade apply किया था so I hope आपको समझ आ रहा होगा and then मैंने upper lash line पर मैं liquid liner apply कर रही हूँ देखे मैंने कितना पत्ला लगाया आपको भी इसी तरीके से लगाना है देखे मैं अच्छे से liner मैंने apply कर लिया है and then अब हम apply करेंगे lashes देखे false lashes हमने apply कर ली है so दोनों का look आप देख सकते हैं कितना different है so ये cut crease है और वो smoky eye है ये दोनों ही smoky eye है बस ये cut crease है और वो normal smoky eye है smoky eye में हम glitter भी apply करते हैं अगर आपको glitter वाली smoky eye देख रहा है तो जरूर से मुझे comment कीजिएगा मैं जरूर से आपको बताऊंगी so smoky eye में क्या होता है हम बहुत highlighter apply करते हैं so देखिए मैंने tear dust area पर highlighter white color का highlighter में apply कर रही हूँ and brow bone area पर भी हमें highlighter apply करना है देखिए इस तरीके से ये आपको करना है so अब इस वाली पर आपको सरफ brow bone area पर आपको highlighter apply करना है और अच्छे से आप blend कर लिजी so दोनों का आप देखी सकते हैं so comment में जरूर बताएगा आपको कौंसी smoky eye पसंद आई so I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने like जरूर किया होगा so allah peace friends next video में जरूर मिलेंगे